1999 दी कारगिल जंग विच एक अनोखी कटना वापनी जदो टाइगर हिल दे मोर्चे ते पाकिस्तानी फौज दे कप्तान करनल शेर खान ने इनी बहादरी ना लड़ाई लड़ी कि पारती फौज ने वी उना दा लोहा मन्या उस लड़ाई नूँ पारत वन लोग कमान कर रहे ब्रिगेडियर एमस बाजवा याद कर दे केंदे ने जदो एज जंग खतम होई ता मैं इस अफसर दा कायल सी मैं कटरदी जंग विच लड़ चुकी यहाँ मैं कदे किसे पाकिस्तानी अफसर नूँ लीड कर दे नहीं देख्या बाकी सारे पाकिस्तानी कुड़ते पजा में विस सन इकल्ले इसने ट्रैक सूट पाया सी हाल ही विच कारगिल ते एक किताब कारगिल अंटोल स्टोरीज फ्रॉम दी वार लिखन वाली रचना बिष्ट रावत दस्ते ने टाइगर हिलते पंज थावाते उनाने अपनियां चौकियां बढ़ाईयां हुई असन पहला एट सिक नू उना ते कबजा करन दा काम दिता किया सी पर ओ उना ते कबजा नहीं कर सके बाद विच अठारा गैनेडियर्स नूवी उना दे नाल लाया गया ता ओ इत चौकिते किस तरह कबजा करन विच काम याब होए पर कैप्टन शेर खान ने एक जवाबी हमला किताब एक वार नकाम होन ते उना ने फिर अपने जवाना नू री ग्रूप करके दुबारा हमला किताब जो लोग एक जंग देख रहे सन उस सारे कह रहे सन कि ए एक आतमकाती हमला है ओ जान दे सन कि ए मिशन काम वियाब नहीं हो सकेगा क्योंकि पार्ती फोजियां दे गिंती उना तो किते वत सी ब्रिगेडियर एमस बाजवा कहन दे हन कैप्टन शेर खान लंबा चोड़ा व्यक्ती सी ओ बहुत बहादरी ना लड़े आखर विच साड़ा एक जवान सत्पाल सिंग जो की जख्मी पेया होया सी उसने अचानक उठके दस गर्ज दी दूरितों एक बर्श मारेया अते शेर खान नू डेगन विच काम्याब रहा शेर खान दे डिग दिया ही उना दे हमले दी तार वी चली गई ब्रिगेडियर बाजवा केंदे ने असी ती पाकिस्तानिया दिया लाशा नू दफनाया पर मैं सिविलियन पोर्टर्स पेच के कैप्टन कर्नर शेर खान दी लाश नू मंगवाया पहला असी उसनू ब्रिगेड हेडकॉर्टर विच रख्या सी जदो उना दी लाश वापस गई ता जे विच ब्रिगेडियर बाजवा ने एक चिट रखी उस्ते लिखिया सी कैप्टन कर्नर शेर खान ओफ ट्वल एन एल आए हैस फॉर्ट वेरी ब्रेवली और यानी की कैप्टन शेर खान बहुत बहादरी ना लड़े आते उनानू इस दा क्रेडिट मिलना चाहिरा है कैप्टन कर्नर शेर खान दा जनम उत्तरी पच्छमी सरदी खेतर दे एक पिंड नमा किले विच होया सी उना दे दादाने उनने जोर ताली विच कश्मीर मुहें विच हिस्सा ले आ सी उनानू वर्दी पाय होय जवान पसंसन जदा उना दे एक पोते दा जनम होया ता उस दा नाम उनाने कर्नल शेर खान रख्या सी इस ना करके उनानू मुश्किल ना वी आईया कारगिल ते मश्यूर किताब विटनेस टू ब्लेंडर कारगिल स्टोरीज अनफोर्ज लिखनवार ले कर्नल अश्फाक हुसैन अनुसार शेर खान ना नाल कर्नल जुड़े होन कारण फौजी उनानू कमांडिक अफसर समझ लें देसन ते सरसर कहके गल करदेसन कर्नल शेर खान ने अक्टूबर 1992 विच पाकिस्तान मिल्टरी अकैडमी जुएन किती सी जदो उत्थे पहुँचे ता उनाने दाड़ी रखी हुई सी उनानू किया गया कि उदाड़ी कटवा देन पर उनाने साफ इनकार कर देता उना दे आखरी सेशन विच उनानू फिर किया गया कि तो आड़ा परदर्शन चंगा रहा है जे तुसी दाड़ी कटवा देओ ता तो नू चंगी पोस्टिंग बिलेगी पर उनाने साफ इनकार कर देता पर फिर वी उनानू बटालियन क्वाटर्स मास्टर दा ओधा देता गया चार जुलाई 1999 नू कैप्टन शेर खान नू टाइगर हिलते जान लई किया गया उत्थे पाकिस्तानी फोजा ने तिन कतारा बढ़ाईया हुईया सन जिनानू कोड ना देता गया सी 109 A, B अते C उना दे दूजे नाम सन कलीम, काशिफ अते कलीम पोस्ट पार्ती फोज 109 A अते B नू वक करन विच काम्याब हो चुके सन कैप्टन शेर खान उस जगाते शाम 6 वजे पहुँचे हालाद दा मौएना करन तो बाद उनाने अगले दिन सवेरे पार्ती फोज उते हमला करन दी योजना बनाई करनल अश्फाक हुसैन लिख दिहने रात नू उनाने सारे जवानानों इकठा करके शहादत ते एक तक्रीर दिती सवेरे 5 वजे उनाने नमाज पड़ी अते कप्तान उमर दे नाल हमले ले निकल गए ओ मेजर हाशिम दिनाल 109 बीते ही सी अते पार्ती जवानाने उना ते जवाबी हमला किता खतरनाख हाला तो बच्चन लई मेजर हाशिम ने अपने ही तोप खाने तो अपने ही उते गोले वराउन दी मंग किती जदो दुश्मन जवान बहुत नेड़े आजान दे हन ता अक्सर फोजा उना तो बच्चन लई इस तरनाधी मंग कर दियाने करनल अश्वाक हुसेन अगे लिग देने साधियां अपनियां तोपान दे गोले उनादे चारे पासे डिग रही सन पाकिस्तान अते पार्ती जवाना दी हतो हत लड़ाई हो रही सी ओधों ही पार्ती जवान दा एक पूरा बर्ष्ट कैप्टन करनल शेर खान नू लगया अते ओ हेठा डिग गए शेर खान नू उनादे साथिया नाज शहादत मिली बाकि पाकिस्तानी जवाना नू ता पार्ती जवाना ने उत्ते ही दफन कर देता पर उनादी ही मृतिक देनू पार्ती फौज पहलना श्रीनगर ते फिर दिल्ली ले आये ब्रिगेडियर बाजवा 10 देने जे मैं उनादी लाश हिठा ना मंगौन दा अते जोर देके वापस ना पेजदा ता उनादा ना किते में नी होना सी उनादी मौत तो बाद उनानों निशाने हैदर देता गया जो पाकिस्तान दा सब तो वड़ा बहादरी दा पुरुसकार है अते सड़े परमवीर चक्र दे बराबर है बाद विच उनादे वड़े परा अजमर शेर ने एक बयान देता अल्लादा शुकर है कि सड़ा दुश्मन भी कोई बुजदिल दुश्मन नहीं है जो लोग कहन कि इंडिया बुजदिल है ता मैं कहांगा नहीं क्योंकि उसने एलानिया कि करनल शेर हीरो हन